गोवंडी के जाकिरहुसैन नगर में 17 वर्षीय अनस फातिमा उर्फ फौजिया की निर्मम हत्या, पड़ोस के ही 4 लड़कों ने धारदार हथियारों से किया बेरहम कत्ल। मैं rafique kamdar, Hindustani reporter में आपका स्वागत है। बीते दिन गोवंडी के जाकिरहुसैन नगर में 17 वर्षीय अनस फातिमा उर्फ फौजिया नाम की लड़की की निर्मम हत्या करने का मामला सामने आया है। पड़ोस के ही साहिल उर्फ दत्ता, जामीन, शफीक, अली ऐसे 4 लड़के हैं। प्राप्त जानकारी के अनुसार इनके साथ फौजिया उर्फ अनस फातिमा पड़ोस में रहने के कारण कुछ संबंधों के चलते किसी बात को लेकर कुछ छोटी मोटी बात हो गई थी, उसी का झगड़ा था। पुलिस में पहले एनसी दर्ज भी हुई है। उसी झगड़े को ध्यान में रख करके, उसका गुस्सा दिल दिमाग में रख करके साहिल उर्फ दत्ता, जामीन, शफीक, अली इन लोगों ने एक दिन पहले फौजिया उर्फ अनस फातिमा के भाई को मारने का प्लान बनाया। ऐसा फौजिया की मां का दावा है और उसको ढूंढ रहे थे, वो नहीं मिला तो अनस फातिमा और फौजिया जो है अपनी छोटी बहन के साथ घर वापस लौट रही थी। उस वक्त जो है उस पर साहिल ने हमला किया, बाकी 3 अन्य लोगों ने उसको बैकअप दिया। मृतका अनस फातिमा और फौजिया की मां का क्या कहना है वो हम आपको बता रहे हैं। पुलिस ने कहा जाता है कि एक आरोपी को गिरफ्तार किया है, मगर 3 आरोपी अभी भी पुलिस की गिरफ्त से बाहर हैं। वहीं अब तक मृतका फौजिया और अनस फातिमा के घर वालों को पुलिस द्वारा एफआईआर की कॉपी भी नहीं दी गई, प्रति भी नहीं दी गई कि एफआईआर में क्या शिकायत दर्ज की गई है, किन लोगों को आरोपी बनाया गया है और हत्या की वजह जो है वो क्या है। देखिए किस तरीके से गोवंडी के जाकिरहुसैन नगर में अनस फातिमा और फौजिया नाम की 17 वर्षीय युवती की निर्मम हत्या 4 पड़ोस के ही लड़कों ने की है।
हुआ था ये कि ये लोग हम लोग ये लड़की को परेशान कितने दिन से ये लोग कर रहे थे। लड़की डर के मारे उसको धमकी देते थे कि अगर तुम बताओगे तो तुम लोग का सबके जान का मर्डर कर दूंगी। लड़की को इसी वजह से वो डर के मारे बताती नहीं थी। फिर उसके भाई को ढूंढा था मारने के वास्ते, तो हमको बताया कि ऐसे ऐसे अम्मी बात है। तो हम कहा कि वहीं पर लड़ाई झगड़ा हुआ तो हम अपने लड़के को हटा दिया। वो लड़की मेरी काम पर जाती थी, मेरे क्या कोई कमाई, ये लोग हैं पीने खाने वाले लोग, इन लोग के मुँह हम लोग नहीं लगते, ये हम लोग को डरा डरा के रखता था। तो हम अपने लड़के को छोड़ने चले गए अपने भाई के यहाँ कि हमारा लड़का तो बच जाए। लड़की मेरी आला लेने गई थी सामने गली में, तो उसको पीछे से आके वायर कर डाला, उसको मार डाला। वो लड़की मेरी बड़ी वाली चिल्ला रही कोई बचा लो कोई बचा लो। सारी गली में सारे लोग खड़े थे मगर कोई नहीं बचाया, खाली साहिल ने मारा और ये लोग उसकी छेड़छाड़ कर रहे थे और लोग उनके लोग।
इस चीज़ की कंप्लेंट आपने पुलिस स्टेशन में दी थी?
जो छेड़छाड़ हो रही थी?
जी। तो 10 तारीख को वही जो थी, फिर उसके बाद ही नहीं कुछ हुआ।
कभी दी थी आपने? तो पुलिस द्वारा जो है कार्रवाई किस तरीके से कार्रवाई की?
फिर मेरी लड़की रात में 10 तारीख की रात में गई, जब रात में 10 तारीख को गई तो ये लोग बोले कि नहीं हमने तो ज़बरदस्ती हाथ पैर जोड़ के मेरी फौजिया लेके आई 12 बजे रात में। तो उन लोग को लेके गई, फिर उसके बाद छोड़ छाड़ दिया, सोचे कि फिर उसके बाद आके यहाँ पे हम थे नहीं, फिर मेरी लड़की को औजार लेके आए घर के अंदर मारने के वास्ते मेरी दोनों लड़कियाँ को।
ये कभी हुआ था?
रात में परसों रात में करीब 1 बजा था रात का।
कितने बजे? तो कौन कौन आया था?
उनकी बहन और उनकी अली की बीवी आई थी, अली की बहन आई थी, अली आया था, साहिल आया था और शफीक आया था। ये लोग बहुत सारे लोग, उनकी अम्मा, सब लोग मिल के आई थी मारने के वास्ते। ऐसे सब जब कल मरी है लड़की तो कोई नहीं बोलने वाला। जब चाकू मारा मेरी लड़की रो रही थी, अरे कोई बचा लो कोई, ऐसे सारे आदमी चाली में लोग खड़े, मेरी लड़की तड़प के मर गई और कोई नहीं उठाया मेरी लड़की का जनाजा। मेरा आदमी भी घर में नहीं, मेरे सर पर ताज में मेरा वैसी लड़कियों से मेरा खर्चा चलता है, मेरे सर पर कोई नहीं, हमको इंसाफ चाहिए।
अभी पुलिस द्वारा आपको क्या कहा गया है, मतलब क्या एक्शन हुआ है, कितने लोग अरेस्ट हुए हैं?
अभी एक आदमी सिर्फ साहिल हुआ है, उसकी अम्मी ले जाके जमा करें। पुलिस से बोले मैं इंक्वायरी करूंगी, अब क्या वो लोग करें ना करें तो हम किस दर पर जाएंगे। हमारी वही एक लड़की कमाने वाली थी, हमारा आदमी नहीं है, हमारा घर कैसे चलेगा, हमको इंसाफ चाहिए, नहीं तो हम मर जाएंगे, खुद को अपने बच्चों को भी मार डालेंगे। इन लोग के हाथ से मरने तो अच्छा मैं अपने ही हाथ से मर जाऊं। हमको मौत चाहिए, हमको इंसाफ चाहिए बस।
ऐसा मत बोलिए, इंसाफ मिलेगा। आप क्या बोलना चाहोगे सरकार से, क्या बोलना चाहोगे पुलिस प्रशासन से, क्या बोलना चाहोगे कि इसके बाद क्या होना चाहिए?
इन लोग को सज़ा होना चाहिए या इन लोग मर जाए तो बेहतर है। अभी भी हम लोग के जान का खतरा है, मेरे बेटे का, हमारा सबका खतरा है जान का। तो इससे अच्छा हम लोग अपनी ही जान दे देना, क्या फ़ायदा। जब इस पर नहीं कार्रवाई ये लोग करेंगे तो फिर हम लोग जब अपने से जान दे देंगे तो अच्छा रहेगा, क्या फ़ायदा दूसरे के हाथ से मरें।
हला, जैसा कि आप लोगों ने बताया कि 10 तारीख की रात में, 10 तारीख की 9 तारीख की रात में ना, कभी एनसी कभी हुई थी, 9 तारीख की रात में जो है आप लोग ने कंप्लेन किए थे इस बात को लेके कि ये लोग ऐसा ऐसा कुछ कर रहे हैं।
10 9 तारीख।
तो अगर वही वक्त में अगर पुलिस अगर सख्त कार्रवाई करती वो आरोपियों पे, तो आज फौजिया जिंदा होती। तो इस बारे में आप पुलिस प्रशासन, Mumbai पुलिस कमिश्नर से आप क्या कहेंगे कि ऐसी घटनाएं जो है बार बार देखने को मिल रही है कि
तो आज मेरे साथ हुआ है, कल दूसरे के साथ यही करेंगे ये लोग पी खा के।
पुलिस जो है छोटी मोटी कार्रवाई करके कंप्लेंट लेके जो है आरोपियों को छोड़ देती है और वही आरोपी जो है आगे आकर जो है बड़े अपराध कर बैठते हैं।
तो यही कैमरा लगा है तो क्या बोल रहा है कि कैमरा बंद करो नहीं तो कैमरा फोड़ डालेंगे तुम्हारा।
ये धमकी उन लोगों की है।
कौन कौन दे रहा था धमकी ऐसी?
साहिल बोला और अली बोला, जिसके घर में कैमरा लगा है।
अच्छा, मतलब सीसीटीवी फुटेज जो है अगर वो देगा तो मतलब घर वाले को भी धमकी दे रहे हैं ऐसा?
हाँ हाँ, उन लोगों को भी कैमरा बंद करो नहीं तो कैमरा फोड़ डालेंगे। उन लोग की ये हिम्मत इतनी है कि कैमरा भी फोड़ने को तैयार हैं।